सभी दोस्तों को रजनी का प्यार भरा नमस्कार। तो आज का वीडियो होने वाला है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग, क्योंकि आज मैं आपके साथ में गार्डनिंग रिलेटेड तीन चार चीज़ें शेयर कर रही हूँ जो कि आपके डेली गार्डनिंग में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। तो सबसे पहली चीज़ तो ये कि आपको दिखा रही हूँ थोड़े थोड़े से अपने प्लांट्स की। अभी मैंने कुछ दिनों पहले अपने प्लांट्स में कुछ काम किया था तो आपके साथ में शेयर किया था, फिर उसके बाद में फर्टिलाइज़र वगैरह दिया था। तो देखिए काफ़ी सारी कलियाँ गुलाब में बननी शुरू हो गई हैं और कल फूल भी निकला था एक, और उसके बाद में गुड़हल में भी काफ़ी सारी कलियाँ बन गई हैं। तो पौधों में फूल अगर आप चाहते हैं किसी भी फूल वाले पौधे में तो ज़रूरी है अपने प्लांट्स की डेली केयर करना। इसके लिए आपको 10 से 15 मिनट आपको मुश्किल से लगते हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं दे सकते तो आपको कम से कम 10 से 15 मिनट, 20 मिनट, आधा घंटा तो देना ही चाहिए अपने प्लांट्स को, जिसमें आपको चाहिए उसमें फर्टिलाइज़र देना, वाटरिंग करना, अपने प्लांट्स को क्लीन रखना, पेस्टिसाइड वगैरह देना, सनलाइट में ट्रांसफ़र करना, शिफ्ट करना अपने प्लांट्स को कुछ कुछ दिनों के बाद में यहाँ से वहाँ। तो ये बहुत सारे काम हैं, आगे शेयर करूँगी। फ़िलहाल ये पहले मैं दे रही हूँ अपने प्लांट में बनाना पील फर्टिलाइज़र, जो कि मैं सभी फूलों वाले पौधों में रेगुलर बेसिस पर देती हूँ। तो ये आ, मैंने इसमें चार पाँच बनाना के छिलके थे जिसको मैंने इसके अंदर करके रख दिया था, और ये लगभग चार दिन के बाद में मैं इसको और ज़्यादा पानी में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। और इसमें मैं एक काम ज़रूर करती हूँ कि देखिए मैंने जितना इसमें पानी निकाला था उसके अंदर डबल पानी डाला है। और उसके बाद में एक जो ज़रूरी काम होता है वो ये कि ये जो छिलके हैं ना, इसको मैं फेंकूँगी नहीं, इनको मैं और किसी चीज़ में यूज़ कर लूँगी। तो एक दो दिन के लिए ऐसे ही निकाल करके रख दूँगी। और जो पानी है इसमें से छिलके ज़रूर निकालने चाहिए, हो सके तो छान ले, अगर छानने भी नहीं है तो इसके अंदर जब भी आप बनाना पील फर्टिलाइज़र दें तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें कि छिलके विलके ना जाएँ। क्योंकि कई बारी क्या होता है कि अगर आप बिगनर हैं या फिर आप रेयरली डेली रूटीन में अपने प्लांट्स को इतना ज़्यादा नहीं देखभाल कर पाते हैं तो क्या होता है कि कई बारी इस टाइप से जैसे छिलके वगैरह लगते हैं ना, तो उसके बाद में चींटी वगैरह आने का खतरा रहता है और आपके प्लांट्स में मिलीबग या चींटी या माइट्स वगैरह लग सकते हैं। तो इसलिए बेहतर होगा कि जो छिलके हैं उनको ज़रूर निकालें जब भी बनाना पील फर्टिलाइज़र आप देते हैं। हो सके तो छान लें, और अगर जैसे कि मैं तो छान नहीं रही हूँ क्योंकि मैं तो डेली रूटीन में अपने प्लांट्स को एक घंटा तो कम से कम देती ही हूँ, इसकी वजह से प्लांट्स में क्या प्रॉब्लम हो रही है इस चीज़ का पता चलता जाता है। तो ये देखिए मेरा ये फर्टिलाइज़र लिक्विड तैयार हो गया है और ये जो छिलके हैं इनको मैं एक दो दिन के लिए एज इट इज़ छोड़ दूँगी धूप में, जिससे कि सूख जाए या फिर शेड में भी छोड़ सकते हैं। और ये वाला फर्टिलाइज़र आप पत्तों वाले पौधों में दीजिए, फूलों वाले पौधे में दीजिए, किसी भी तरीके के पौधों में देंगे आपके पौधे कभी भी ख़राब नहीं होंगे।
और हमेशा फूल देते रहेंगे। आपको कभी भी बाज़ार से फर्टिलाइज़र कोई भी लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये तो बहुत ज़रूरी काम है जो कि हमें समय समय पर करना चाहिए। इसके अलावा एक जो ज़रूरी चीज़ है वो ध्यान देने वाली ये है कि कभी भी गर्मियों में कोशिश करें कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लिक्विड फर्टिलाइज़र ही अपने प्लांट्स में दें, क्योंकि मई जून वगैरह का जो मौसम होता है, मई से लेके अगस्त तक का मौसम तो ऐसा होता है कि आप अगर अपने प्लांट में कोई भी सॉलिड खाद देंगे तो आपके प्लांट ज़्यादा खाद दे दी तो आप उससे प्लांट जल सकते हैं। केमिकल वाली दे दी तो तो प्लांट बिल्कुल ख़त्म भी हो सकता है। तो मैं हमेशा ही कोशिश करती हूँ कि अपने प्लांट्स में नेचुरल और ऑर्गेनिक ही फर्टिलाइज़र दूँ। अब दूसरा काम क्या कर रही हूँ, मेरे पास एक ये कप था कॉफ़ी मग जो कि ख़राब हो चुका था उसका प्रिंट, तो मैं उसके अंदर होल करके लगा रही हूँ प्लांट्स। तो इस तरीके से आपको भी हेल्पफुल रहेगा। अगर आप किसी भी कप में या मग में आप प्लांट्स लगाने के इच्छुक हैं तो बहुत ही आसानी से इसमें होल कर सकते हैं। तो होल करने का तरीका मैं बता रही हूँ, कोई भी स्क्रू ड्राइवर लें, स्क्रू ड्राइवर यानी कि पेचकस लें और उसके अंदर इस तरीका जो राउंड वाला होता है ना, इसके अंदर जो पेच कसने वाला होता है वो फिक्स करने, जो स्क्वायर वाला फ्लैट वाला होता है वो ना करें। तो राउंड वाला करने से अभी आपने देख ही लिया होगा, राउंड वाला करने से ये होता है, इसके अंदर फिक्स करने से ये होता है कि आपका जो होल है वो मैक्सिमम होल आपके बिल्कुल एग्जैक्ट राउंड ही बनेंगे। तो उसको करने के लिए बहुत ही सिंपल सा तरीका है। देखिए मैंने नीचे सबसे पहले एक कपड़ा लगा दिया है सेरेमिक कप के नीचे और उसके बाद में मैंने इस स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से लगा करके हल्के हल्के हाथ से हथौड़ी को या हैमर को हमने यहाँ पर थोड़ा हल्के हल्के हाथ से ठोकना है, जिसकी वजह से इसमें आराम से होल हो जाएगा। और बहुत बहुत पास पास में होल नहीं करने, क्योंकि पास पास में करेंगे तो हो सकता है कि बीच का पोर्शन ही चटक जाए, तो थोड़ा सा दूर दूर करना है। तो देखिए इस तरीके से मैं करती जाऊंगी, आपके सामने ही कर रही हूँ, कोई कट नहीं है। बहुत ही आसानी से किसी भी सेरामिक कप में आप होल कर सकते हैं। तो इस तरीके से होल करने के बाद में लगभग चार पांच होल कर दिए थे मैंने और उसके बाद में मेरे पास ये मिट्टी बनी हुई थी, मैंने लगाया है इसके अंदर पर्पल हार्ट की कटिंग, क्योंकि ये काफ़ी सारा फैल गया है मेरे यहाँ। तो ये देखिए फ्री में बिल्कुल पौधा बन गया है। तो पहली चीज़ तो ये मैंने आपके साथ में शेयर की कि हम अपने प्लांट्स में कौन सा और कैसा फर्टिलाइज़र किस प्लांट में कब दे सकते हैं, है ना। दूसरी चीज़ सेरामिक प्लांट्स में, सेरामिक कप में अगर आपको कभी भी आ, मग में, किसी भी सेरामिक बर्तन में अगर आपको बिना होल वाले बर्तन में अगर आपको लाइव प्लांट लगाने तो आप इस तरीके से इसमें होल कर सकते हैं और अपने मन चाहे प्लांट्स लगा सकते हैं। ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। हालांकि ये थोड़ा सा श्रिंक हो रखा है क्योंकि उस गमले में जिसमें से मैंने कटिंग ली थी पानी नहीं दिया था, तो पानी देना उसमें बाकी था। और ये देखिए साइड से मेरा मग जो था वो उसकी प्रिंट जो था वो ख़राब हो गया, जिसकी वजह से मैंने इसके अंदर प्लांट लगाया है। और येलो के ऊपर इस तरह का पर्पल कलर का प्लांट बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। और वैसे भी ये मग जो है बिल्कुल इसके लिए एप्ट है, क्योंकि इसके ऊपर गार्डनिंग रिलेटेड कोट्स लिखी हुई है। तो ये मेरा लग गया प्लांट। इसके बाद में मैंने इसके अंदर पानी दे करके एक्स्ट्रा वाटर जो है वो ड्रेन होने के लिए रख दिया, मतलब यहाँ रख दिया, जिससे कि एक्स्ट्रा वाटर जो है वो ड्रेन हो जाए। हाँ, एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जब भी प्लांट लगाए मग में नीचे थोड़ी सी बजरी या थोड़े से पत्थर रखना बिल्कुल भी ना भूलें, होल करने के बाद भी। उससे क्या होगा कि आपके जो मिट्टी है, मिट्टी के थ्रू उसके होल बंद नहीं होंगे और आपका प्लांट अच्छे से ग्रो होता रहेगा। अब मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ, मैंने कुछ सीडलिंग की थी आ, जब मेरा कोविड टाइम चल रहा था, तो उसके बाद में आज मैं अपनी सीडलिंग का अपडेट दिखा रही हूँ। ये तो मैंने आपके साथ में प्लांट शेयर ही किया था। देखिए सदाबहार के बीजों से फ्री में कितनी अच्छी तरीके से हम ढेर सारे पौधे बना सकते हैं ये वाले सदाबहार के। तो आपने अगर नहीं चेक किया है तो लिंक मैं ऊपर आई बटन पर दे दूँगी, आप ज़रूर चेक कीजिएगा। वैसे मैं आपको बता दूँ कि ये इस तरीके का जो सदाबहार का प्लांट होता है, इसमें फलियाँ जैसी निकलती हैं, तो उन फलियों के अंदर होते हैं बीज, और बीज को अगर आप मिट्टी में लगा देंगे तो हो जाएंगे। और ये हैं टमाटर की सीडलिंग। तो टमाटर जो हम डेली रूटीन में खाते हैं और अक्सर सैलड में जब कट करते हैं तो उसके सीड्स जो होते हैं वो हम फेंक दिया करते हैं। तो वो सीड्स मेरे पास एक ये खाली डब्बा था, उसके अंदर मैंने डाल दिए थे। और ये देखिए जितने मैंने सीड्स डाले थे सारे ही जर्मिनेट हो गए हैं सात से आठ दिन में। और अब ये थोड़े बड़े होने शुरू हो गए, अब इसकी पत्तियाँ निकलनी शुरू हो गई हैं। तो मैं सोच रही थी कि थोड़ा सा और बड़ा हो जाएगा तो इसके बाद में इनकी सीडलिंग्स को बड़े गमले में ट्रांसफ़र कर दूंगी। इसके बाद में दिखाती हूँ आपको तुलसी। तो तुलसी की जो मंजरी होती है तो वो मंजरी मेरे पास काफ़ी सारी हो जाती है, मैं उसको तोड़ती रहती हूँ, आपके साथ में बहुत बार शेयर कर चुकी हूँ। तो मंजरी तोड़ने के बाद में जो मंजरी थी इस गमले में मैं रख दिया था एक साइड में कि मुझे ये गमला खाली था और प्लांट लगाना था, लेकिन मंजरी रखने से क्या हुआ कि उसके जो बीज थे वो मिट्टी के अंदर आ गए और उससे ये पौधा ग्रो हो गया। हालांकि मैंने कुछ भी नहीं किया इसमें, लेकिन फिर भी देखिए फ्री के बीजों से हम कितने अच्छे तरीके से प्लांट बना सकते हैं। और लॉकडाउन में अगर इस तरीके से प्लांट्स हम कटिंग से लगाएं या सीड से लगाएं अपने घर के ही बीजों से, तो बहुत सारे प्लांट्स तो हम अपने घर में लगा ही सकते हैं। और ये देखिए अगले दिन का दिखा रही हूँ मैं आपको कि एक दिन पहले मैंने यहाँ पर फर्टिलाइज़र दिया था, बनाना पील फर्टिलाइज़र, और उसका इंस्टेंट रिजल्ट भी दिखा रही हूँ कि इस गुलाब की जो कलियाँ थीं अभी एक दिन पहले तक जो बनी हुई थी वो अच्छे से फूल खिलने शुरू हो गए। और ये देखिए मेरे विंका के सदाबहार के जो हाइब्रिड विंका है उस पर कितने ढेर सारे फूलों का गुच्छा बन गया है। और मेरे पास एक दूसरा भी विंका का है, तो उसी के अंदर भी सीड्स बने थे जो कि मैंने एक दूसरे इस वाले विंका के जो आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पर, इसके सीड्स बने थे, कुछ पक गए थे तो वो मैंने अपने प्लांट में डाल दिए हैं एक गमले में। तो देखते हैं वो कितना उगा है, वो भी अभी आपको दिखाऊँगी। तो ये सारे छोटे छोटे काम अगर हम करते रहेंगे तो हमारे फ्री में पौधे बनते रहेंगे। और अब मैं आपको दिखा रही हूँ, यहाँ इस साइड में बनती हैं फली टाइप की, आपको बिल्कुल अलग ही दिख जाएगी। जैसा भी हमारी वो होती है ना फूलों की कली तो उसके साइड में ही फलियाँ निकली होती हैं। तो उन फलियों को अगर आप तोड़ करके उसके बीज निकाल करके ये जो काले काले देख रहे हैं ना आप, वो मैंने डाले हैं और अभी गुड़ाई नहीं की है, इस वीडियो के बाद में करूँगी। तो ये बहुत ही आसानी से हो जाएगा। और ये जो देख रहे हैं, ये ड्रेसिना का पप्स निकल रहे हैं। तो बहुत अच्छे से अगर आप ड्रेसिना लगा लेते हैं एक बार तो तीन साल के बाद में जब पौधा मेच्योर हो जाता है तो उसके बाद में वो पप्स देना शुरू करता है, क्योंकि मेरा ऐसा एक्सपीरियंस रहा है, मेरा ये पुराना पौधा है। तो आशा है आज का ये छोटा सा वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर ज़रा सा भी अच्छा लगा तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें। मैं जल्दी मिलूंगी आपसे एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए बी हैप्पी, बी एक्टिव, अपना और अपने परिवार का ख्याल रखिए और खुश रहिए। Bye bye.